Hey guys, this is boy Aman Datarwal और आज की वीडियो में हम बात कर रहे होंगे कि अगले 31 दिन के अंदर आप JEE Mains के लिए मैथ्स के सबसे ज्यादा टॉपिक कैसे कवर कर सकते हो। एक अटेम्प्ट यार हमारा जा चुका है, तीन अटेम्प्ट बचे हुए हैं। अगले 31 डेज के अंदर हम मैथ्स कैसे नंबर स्कोर करें, वो चैप्टर जो यार सिंपल हों, जिन्हें कवर करने में ज़्यादा समय ना लगे और यार जिनमें से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हों, उनकी मैंने एक लिस्ट बनाई है। पिछली जो आपकी चार शिफ्ट हुई हैं, जनवरी 2019, अप्रैल 2019, जैन 2020, सितंबर 2020 के सारे पेपर्स जो मैथ्स के हैं उन सबको स्टडी करा है, कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, और अकॉर्डिंगली लास्ट में यार आपके साथ मैं एक शेड्यूल शेयर कर रहा हूँ। और एक और बड़ी न्यूज़ है यार, आपके ट्वेल्थ के जितने भी चैप्टर्स हैं, आपके ट्वेल्थ के जितने भी चैप्टर्स हैं उनके 19-20 में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं यार 2019-20 में, वो सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम रिकॉर्डेड यार अपलोड कर रहे होंगे Apni Kaksha पे। प्रीमियर भी हो जाएंगे, आप देखोगे Apni Kaksha पे हमने दो चार वीडियो प्रीमियर कर रहे होंगे और हर दिन एक एक चैप्टर अब आता जाएगा। तो अगर आप वो व्यक्ति और जिसने अपनी एनसीईआरटी के बेसिक्स कर रखे हैं या फिर कोचिंग इंस्टीट्यूट में थोड़ा बहुत पढ़ रखा है और आपको पीवाईक्यू की प्रैक्टिस चाहिए, तो ए टू जेड सारे के सारे क्वेश्चन विद एक्सप्लेनेशन आपको मिल रहे होंगे, ठीक है। और काफ़ी बच्चे होंगे भैया कि फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए भी सेम चीज़ बता दूं, तो फिजिक्स के लिए यार आज मैं रात को 10 बजे लाइव जाऊंगा, नीचे description box में एक लिंक होगा स्पेशल क्लास का, आप उसमें आके ज्वाइन कर सकते हो, कोई भी अटेंड कर सकता है। काफ़ी बच्चे ऐसे होंगे जिनको डाउट होगा भैया मैं Boards की भी प्रिपरेशन कर रहा हूँ, मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि मैं Boards की तैयारी करूँ, पार्शियल ड्रॉप लूँ या फिर jee की करूँ, या दोनों में बैलेंस कितने बनाऊँ। इस प्रकार के जितने भी डाउट हैं आपके फिजिक्स एंड बोर्ड रिलेटेड, ये आज रात के 10 बजे के इवेंट में हम कर रहे होंगे, आप एनरोल कर सकते हो जनाब। आज है 28 फरवरी, आ, कोई लेट देख रहा है इस वीडियो को तो उसे रिकॉर्डेड मिल जाएंगे। शुरुआत करते हैं आज के इसके साथ। तो यार जनवरी 2019 में लगभग हमारे 8 पेपर आए थे, सारे क्वेश्चन अगर हम मैथ्स के जोड़ दें तो 240 क्वेश्चन थे। तो हर चैप्टर में से कितने क्वेश्चन आए गए हैं ये सारे यार मैंने लिखे हैं। अब यहाँ पे एक एक को बोलूंगा नहीं, आप बोर हो रहे होगे, पर ये जो पीडीएफ है नीचे description box में होगी, तो अगर आपको अपने प्रिपरेशन के दौरान देखना है तो आप इसको एक्सेस कर सकते हो। साथ में मैंने टेबुलर फॉर्मेट में भी लिख दिया यार, लिस्ट फॉर्मेट में नंबर ऑफ क्वेश्चन 2019-20 में JEE Mains में मैथ्स के कितना है, सेट रिलेशन फंक्शन में से कितना है, 34 आए हैं, ठीक है। अब यार आ, कुछ किताबों में 37 भी लिखा हुआ है, पर हमने एक एक जब काउंट किया हमारे 34 आए। होता क्या है, काफ़ी कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि आपके चैप्टर्स ओवरलैप हो रहे होते हैं, तो आप इधर भी फेंक सकते हो इधर भी फेंक सकते हो, तो उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। लगभग 34 क्वेश्चन सेट रिलेशन फंक्शन के आए हैं, कॉम्प्लेक्स एंड क्वाड्रेटिक इक्वेशन के 60 आए हैं। इस लिस्ट को भी यार मैंने बस आपकी सहूलियत के लिए लिखा है जिससे कि आप एक्सेस कर सको। मेन टेबल की तरफ शिफ्ट होते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। अगले यार 31 डेज का ये शेड्यूल है। हमने यहाँ पे लिखा है नंबर ऑफ डेज, आपको कितने दिन लगेंगे इस चैप्टर को कंप्लीट करने में। मेजॉरिटी जो चैप्टर्स हमने यहाँ पे रखे हैं यार वो ट्वेल्थ के हैं, क्योंकि आपने एनसीईआरटी कर रखी है, लगभग सारे बच्चे 12वीं में हैं, तो बेसिक्स क्लियर हैं। थोड़ा सा आपने कोचिंग इंस्टीट्यूट में अगर पढ़ रखा है, नहीं पढ़ा तो अब पढ़ो, ये टाइम तभी दे रखा है उतना। और आपको यार जितने भी ये चैप्टर अब आप पढ़ने वाले हो मैथ्स के या किसी भी सब्जेक्ट के अगर हम लें, कोशिश करो 19-20 के 2019-20 के पीवाईक्यू जरूर करके जाओ, वो आपका एकदम परफेक्ट क्वेश्चन बैंक है। वहां से हमें कॉन्फिडेंस आ रहा होगा कि यार अपन सारा निकाल के एंग्जाइटी भी कम हो रही होगी। सबसे पहला यार जो आसान चैप्टर है वो है स्टैटिस्टिक्स। तो स्टैटिस्टिक्स को यार कवर करने में आपको लगभग लगेगा एक दिन, और इससे यार एक क्वेश्चन पूछा जाता है अगर हम ऊपर के टैब टेबल जो हमने जितना भी डेटा है उसको एनालाइज करें तो। मैथमेटिकल रीजनिंग अगर देखें यार दोबारा एक आसान चैप्टर है, एक दिन लगेगा हमें खत्म करने में और एक क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर आता है सेट रिलेशन एंड फंक्शन, दोबारा बारहवीं का आपका टॉपिक, दो दिन हमें लग रहे होंगे इसे कवर करने में और एक क्वेश्चन आ रहा होता है। सीक्वेंस एंड सीरीज, ये एक इलेवेंथ का टॉपिक है यार, पर रिलेटिवली काफ़ी बच्चों को आसान लगता है और इसमें यार आर ओ आई बहुत अच्छा है। आप तीन दिन में इस चीज़ को पढ़ सकते हो और आपके दो क्वेश्चन आ रहे होंगे। अब आप में से काफ़ी बच्चे होंगे भैया मुझे तो सीक्वेंस सीरीज का बेसिक एपी सब कुछ भूल गया हूँ मैं, तो उस केस में यार हो सकता है आपको तीन की जगह चार दिन भी लग रहे हों, साढ़े चार दिन भी लग रहे हों, पर जनाब अब वो समय है कि आप पाँच छः घंटे पढ़ के काम नहीं चला सकते, आपको दिन का मिनिमम आठ से दस घंटे पढ़ना है और वो भी इफेक्टिव स्टडी करनी है जिसमें आपका ध्यान किताबों की तरफ हो। फिर यार नेक्स्ट मैंने लिखा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन आप पांच दिन लगाओगे और सिर्फ एक क्वेश्चन आ रहा है, आरओआई थोड़ा कम है, पर यार यहाँ पे यूजुअली इलेवेंथ में पहला चैप्टर क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिलता है, सारे बच्चे सीरियसली लेते हैं। एक ऐसा चैप्टर जिसके बेसिक्स लगभग हर चैप्टर में कवर हो रहे होते हैं, तो इसको हमने लिस्ट में रखा हुआ है। फिर आपका matrix determinants and equation in two and three variables, पांच दिन हमें यार देने पड़ रहे होंगे और दो क्वेश्चन आ रहे होंगे। बारहवीं का टॉपिक है, बेसिक्स आपके थोड़े कवर हैं, थोड़ा आप अपना मटीरियल देखेंगे। पीवाईक्यूज यार हम करा रहे हैं, ठीक है, तो अगले आपके अब जो दस बारह दिन हैं उसके अंदर आपके ट्वेल्थ के जितने भी चैप्टर्स हैं वो एक एक दिन अपलोड हो रहे होंगे, ठीक है। आपका ऑलरेडी प्रीमियर हो चुका है, आप जब भी चैनल पे जाओ Apni Kaksha पे तो आपको एक एक चैप्टर मिल रहा होगा। सी एन डी ऐसे ऐसे कर, पहला सी एन डी डालेंगे, फिर हम डिफरेंशिएशन की तरफ जाएंगे, कैलकुलस पहले कवर कर रहे होंगे, फिर हम लास्ट में मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट्स, बीच में वेक्टर थ्री डी वगैरह आ रहे होंगे। ग्रेट। फिर यार आपका vector three D, vector three D को कवर करने में यार एक वीक लगेगा, सेवन डेज लगेंगे, पर हमारे दो क्वेश्चन पक्का आ रहे होंगे इधर से। लिमिट्स, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी में यार हम सात दिन दे रहे होंगे, पर इसमें से हमारे चार क्वेश्चन आ रहे होंगे। ये लास्ट वाली चीज़ यार थोड़ी सी डेप्थ में जा रही होगी, हो सकता है किसी बच्चे ने एकदम लिमिट्स भी नहीं पढ़ रखा, बिल्कुल कैलकुलस टच ही नहीं करा, इलेवंथ की सॉरी ट्वेल्थ की एनसीईआरटी आरडी नहीं कर रखी, तो हो सकता है उस बच्चे को यार सात की जगह दस दिन भी लग जाए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा बेसिक अजम्पशन माना है कि यार आपने बोर्ड जितनी पढ़ाई तो अभी तक कर ही रही होगी, एनसीईआरटी पढ़ रखी होगी, शायद कुछ बच्चों ने अपना मटेरियल भी कर रखा होगा, ठीक है, तो उतना मैं अजम्पशन यहाँ मान रहा हूँ। नेक्स्ट चीज़ की तरफ बढ़ते हैं। हर बच्चा यार अलग अलग है, ये मैंने अपना एक बना दिया। हो सकता है कोई बच्चा ऐसा हो जिसको कॉम्प्लेक्स नंबर बहुत आसान लगता हो क्योंकि उसने छः से सात रिवीजन मार दिए हैं, तो यार बाकी चैप्टर्स का भी मैंने लिखा है। अगर आप कॉम्प्लेक्स नंबर कवर करना चाहते हो, थोड़ा हार्ड है यार, थोड़े प्रश्न भी टफ देखे आते हैं JEE Mains में, अगर हम बाकी के कंपैरिजन में देखें तो पाँच दिन आपको लगाओगे और आपका लगभग एक क्वेश्चन आएगा। आरओआई थोड़ा कम है। आ, अगर हम इस लिस्ट में देखें डिफरेंशियल इक्वेशन थोड़ा सा आसान है, इसमें से आपका एक क्वेश्चन जरूर आ रहा होगा। इंटीग्रेशन अगर हम देखें, इंटीग्रेशन प्लस डिफरेंशियल इक्वेशन तीन से चार क्वेश्चन आ रहे होंगे, पर आपको नौ से दस दिन यार इसमें लगाने पड़ेंगे। सिमिलरली किसी बच्चे का अगर ट्रिग्नोमेट्री एंड आईटीएफ पहले से स्ट्रांग है तो इसको और स्ट्रेंथन कर सकता है पीवाईक्यूज करके। अगर आप फ्रेश स्टार्ट करोगे तो जनाब आपको मिनिमम पाँच दिन जरूर लगेंगे। इनफैक्ट मैं बोलूँगा ट्रिग्नोमेट्री बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस डिमांड करता है, ठीक है। इनकी अगर हम मॉड्यूल्स वगैरह भी देखते हैं तो बहुत क्वेश्चन हमें सॉल्व करने पड़ते हैं यार, तो क्वेश्चन आता है तो कभी आसान भी आ जाता है, कभी बहुत मुश्किल भी आ जाता है, ट्रिग्नोमेट्री ऐसा सही है, पर लास्ट में आपको क्वेश्चन एक ही मिलेगा पेपर में, तो आरओआई उतना अच्छा नहीं है। तो पहले से स्ट्रॉन्ग है तो वेल एंड गुड। आपको कोई चीज़ यार पहले से आती है तो उसका तो आरओआई है ही आपके पास, ठीक है, कि ये तो अपना सिक्योर है ही। नए चैप्टर जब आप छूट रहे हो तो ये टेबल आप ध्यान में रख सकते हैं। फिर यार आखिर में मैंने ये लिखे हैं जो कि थोड़े से हार्ड हैं, ठीक है, और क्वेश्चन भी कम आते हैं और करने में भी समय लगेगा आपका। जैसे प्रोबेबिलिटी है तो पहले आप पीएनसी करते हैं, पीएनसी प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन, बाइनोमियल, कोनिक्स आ गया, कोनिक्स के जो आपके बचे हुए स्ट्रेट लाइन एंड सर्कल छोड़ के, स्ट्रेट लाइन एंड सर्कल यार आप पाँच दिन दोगे तब जाके आपका एक क्वेश्चन आता है। बेस्ट से बेस्ट सिनेरियो में दो के साथ दो क्वेश्चन आ रहे होंगे। पूरे कोनिक्स में से यार अब तीन क्वेश्चन आते हैं लगभग हमारे, मतलब किस्मत अच्छी हुई तो चार आ रहे होंगे। तो इसी के साथ यार ये हमने समरी कवर कर दी है। अब आपको यार शेड्यूल बनाना पड़ेगा। अगर आपकी मैथ्स वीक है तो ये इकतीस दिन में आप ये चैप्टर पकड़ सकते हैं। और जनाब यहाँ पे आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगर देखोगे, इन सबको ऐड करोगे तो फोर्टीन क्वेश्चंस ऐड हो रहे हैं। अब यहाँ पे मैं ये नहीं कह रहा कि आप चौदह के चौदह क्वेश्चन फोड़ दोगे अगर आपने आज तक एनसीईआरटी भी खोल के नहीं देखी है, पर अगर आप यार दो हज़ार उन्नीस बीस के सारे पी वाई क्यूज़ करते हो, हम उन्हें सारे वन बाय वन करा रहे होंगे, हर दिन आ रहा होगा, कंसिस्टेंट रह के वो एक डेढ़ घंटा दे देना, आपके बहुत सारे क्वेश्चन हर दिन सॉल्व हो रहे होंगे। आपने थोड़ा सा अपना मटेरियल पढ़ रखा है, नहीं पढ़ रखा तो ये जो समय दिया है इसके अंदर ये तीन तीन पाँच पाँच सात सात दिन के अंदर अगर आप कवर कर लेते हो तो हाँ जनाब इन चौदह क्वेश्चन में से आप एक अच्छा नंबर हिट कर रहे होगे। प्रिपरेशन पहले से सॉलिड है तो हाँ हम हो सकता है बारह तेरह चौदह हिट कर रहे हो। अगर बहुत वीक है, एकदम फ्रेश स्टार्ट कर रहे हो तो यार आप एटलीस्ट सात आठ नौ क्वेश्चन पक्का हिट कर पाओगे। इसी के साथ यार आज का वीडियो समाप्त करते हैं। अगर आपको सिमिलरली फिजिक्स का चाहिए तो यार आज शाम के दस बजे के सेशन में हम थोड़ा उसको डिस्कस कर लेंगे। वो बच्चे हो जो कि यार बिल्कुल कंफ्यूज है बोर्ड और जेई में कैसे बैलेंस करूं या और कुछ रिलेटेड डाउट्स हैं, तो आज शाम के दस बजे के सेशन में आ सकते हो। क्लासेस सारी फ्री होती हैं। इनकेस कोई कोड मांगता है तो उसमें आप अमन jee लिख सकते हो, A M N J double E. इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करते हैं। तब तक के लिए see ya, have a good day, bye bye, take care.